सो गाइस यार तुम लोग को तो पता होगा BGMI में सबसे ज़्यादा कोई चीज़ डिफिकल्ट है तो वो है गाइस CLOSE COMBAT, क्योंकि यार मिड रेंज एंड गाइस यार लॉन्ग रेंज में कोई भी बंदा अच्छा स्प्रे दे सकता है भाई, हाँ कोई भी अच्छा स्प्रे दे सकता है, लेकिन मैटर ये करता है कि आपकी CLOSE COMBAT कैसी है। और गाइस यार CLOSE COMBAT में सबसे ज़्यादा मैटर करता है आपका HIPFIRE एंड गाइस आपका क्रॉसहेयर, कि क्रॉसहेयर आपका एनिमी के हेड पे जाता है कि नहीं जाता है, क्योंकि हेड बहुत ज़्यादा मैटर करता है गाइस CLOSE COMBAT में। लेकिन गाइस आज की इस वीडियो में मैं पाँच ऐसी टिप दूंगा गाइस बिल्कुल लाइव एग्जाम्पल के साथ में कि आप अपना क्रॉसहेयर प्लस गाइस अपना HIPFIRE कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं गाइस आप इन फाइव टिप को फॉलो करते हो तो आपकी CLOSE COMBAT नेक्स्ट लेवल होने वाली है। एंड गाइस यार चलो मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक चीज़ पूछूंगा कि आप अपने BGMI के हाईएस्ट स्किल गाइस नीचे कमेंट करो। लाइक मेरी तो अभी अठारह ही हुए हैं गाइस, सच्ची बता रहा हूँ। उसका गेम प्ले मैंने 2nd Channel पे डाल दिया, अपने गेम प्ले वाले चैनल पे, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाय the way चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले तो हमको ये देखना पड़ेगा कौन सी गन का सबसे ज्यादा बेटर है HIPFIRE। तो यहाँ पर गाइस हम AKM को टेस्ट करते हैं, देन उसके बाद हम बात करते हैं, ठीक है।
Enemy down. Cover me.
सो गाइस यार इतनी दूरी पे गाइस यार बहुत ज़्यादा HIPFIRE में गाइस यार AKM की एमओ स्प्रेड हो रही है और गाइस यार सामने वाले बंदे के पास काफ़ी अच्छी गन हो या फिर उसका HIPFIRE अच्छा होगा तो आपको इजीली मार पाएगा। मैं आपको ये नहीं बोलूंगा सेवन पॉइंट की जितनी भी एमओ जिस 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 गन में लगती है भाई, जैसे कि लाइक आप ले लो एम के फोर्टीन, ग्रोजा ले लो या फिर AKM बैरल हो गई, तो इन गन में गाइस यार बहुत ज़्यादा HIPFIRE इनमें गाइस यार बहुत ज़्यादा स्प्रेड होती है एमओ। अगर बंदा सामने है बहुत ज़्यादा क्लोज है तो तब तो गाइस यार बहुत ही ओपी गन है ये। बट यार लॉन्ग रेंज में थोड़ी सी मिड रेंज में गाइस यार ये गन गाइस यार बहुत ही ज्यादा स्प्रेड करती हैं, तो आपको ये नहीं बोलूंगा। एंड गाइस यार उसके बाद आती है M four and guys यार
Kill. Reloading.
Then उसके बाद गाइस आती है M four and guys यार स्कारल। स्कारल का भी HIPFIRE काफी अच्छा है गाइस, एम फोर का भी अच्छा है, लेकिन सबसे बेस्ट गन कौन सी है वो मैं आपको बताता हूँ, एस एम जी गाइस, ठीक है।
Expired. Reloading.
सो गाइस आपने देखा जितनी भी एमओ गाइस सारी की सारी कनेक्ट होती हैं गाइस बॉडी पे या फिर हेड पे ले लो तो गाइस यार सारी एमओ कनेक्ट होती हैं गाइस। एसएमजी सबसे बेस्ट गाइस गन है, क्योंकि यार उसका HIPFIRE इतना तगड़ा है ना, क्या ही मैं बताऊं। आप यहां पर देखो,
Dead. Cover me.
सो गाइस देख रहे हो एक भी एमओ गाइस नहीं इधर ना उधर होती है गाइस, सारी की सारी एमओ कनेक्ट होती हैं।
With 30 seconds left.
Nice shot. Cover me.
ये वाली gun guys A K M plus M four plus SCAR-L को टक्कर दे सकते हैं गाइस CLOSE COMBAT में, ठीक है
Clear.
भाई। इतना प्यारा मक्खन स्प्रे है ना गाइस, यूजी इतनी पावरफुल गन है गाइस। एसएमजी ले लो कोई भी गाइस, एसएमजी आप यूज करोगे CLOSE COMBAT में, आप ले लो क्या बोलते हैं यूएमपी ले लो, वेक्टर ले लो, यूजी ले लो, ये गन गाइस सर इतना ज़्यादा इनका HIPFIRE अच्छा है।
Expired.
मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि आप ये वाली गन को चलाने लगो गाइस अपनी एम फोर छोड़ के, ए के एम छोड़ के, बस मैं आपको ये बता रहा हूँ सबसे ज़्यादा परफेक्ट कोई गन का स्प्रे या फिर HIPFIRE है तो वो है गाइस सर CLOSE COMBAT में एसएमजी, ठीक है।
अब गाइस सर CLOSE COMBAT में सबसे ज़्यादा मैटर ये करता है कि आपका एम गाइस हेड पे कनेक्ट हो रहा है कि नहीं, क्योंकि यार अगर आपको हेड पे कनेक्ट नहीं हो रहा है तो आपको फोकस करना पड़ेगा अपने क्रॉसर के ऊपर, ठीक है।
Marked a location.
अगर आपको क्रॉसर इंप्रूवमेंट करनी है तो वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, बट यार आपको इंप्रूव करना अपना क्रॉसर प्लेसमेंट। तो आप यहाँ पर ये देखो गाइस कि मैं अपना क्रॉसर को हमेशा कहाँ पर रखता हूँ।
The blue team has scored for the first time!
तो गाइस आपने देखा मैं हेड के ऊपर रखता हूँ गाइस, एनिमी के हेड के ऊपर क्रॉसर को रखोगे तो गाइस आपके इजीली हेड कनेक्ट होंगे, देख रहे हो यहाँ पर देखो, ठीक है। सो गाइस देखा फिर से HEADSHOT कनेक्ट हुआ है यहाँ पर, फिर से देखना गाइस यहाँ पर क्या होता है। सो गाइस फिर से देख रहा हूँ गाइस, फिर से यहाँ पर मेरा HEADSHOT कनेक्ट हुआ है। तो गाइस यार अगर अपने क्रॉसर को अपने एनिमी के हेड के ऊपर रखोगे तो एम असिस्ट की वजह से गाइस ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली गाइस यार हेड कनेक्ट होता है, ठीक है। आपको करना क्या है, अपने एनिमी के ऊपर आपको क्रॉसर रखना है। ओ बचा बचा बचा, रुको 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 रुको,
Killing spree for the blue team!
ठीक है। तो गाइस यार शुरू में दिक्कत जाएगी आपका गाइस यार बहुत ज़्यादा गाइस यार एम गाइस यार मैं मतलब लगेगा नहीं, लेकिन धीरे धीरे गाइस अगर आपकी प्रैक्टिस हो जाती है तो गाइस ऑटोमेटिकली गाइस आपका क्रॉस यार हेड पर जाने लगेगा। लाइक देखो यहाँ पर गाइस बिल्कुल गाइस आपने देखा पांच में से चार शॉट मेरे गाइस यार या तीन शॉट मेरे हेड पर जा रहे हैं। तो गाइस यार जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपको अपने क्रॉस यार गाइस यार अपनी इंप्रूवमेंट करनी है तो आपने देखा होगा छह में से चार गाइस मेरे HEADSHOT लगे हैं। तो गाइस आपको क्रॉस हेड पे रखना होगा, हेड के हल्का सा ऊपर, ठीक है। अब गाइस सर अगर आपको अपना क्रॉसर प्लेसमेंट गाइस इंप्रूव करना है, लाइक आपका हेड पे ही नहीं जा रहा है मैं लाइक तो क्या करें, तो गाइस मैं आपको एक टिप देना चाहूंगा कि गाइस हमेशा गाइस अपना एम असिस्ट ऑफ करके गाइस सर प्रैक्टिस करो टीडीएम में, क्योंकि गाइस सर जब आप एम असिस्ट करके करोगे तो गाइस सर क्या होता है ना, ऑटोमेटिकली एम थोड़ा एम बॉर्ड के जैसे काम करता है एम असिस्ट। तो आप देख सकते हो मैंने एम असिस्ट ऑफ करा, लेकिन मैं जैसे ही एम असिस्ट को ऑन करता हूँ तो guys sir easily guys sir बंदे की तरफ गाइस सर मेरा ऑटोमेटिकली क्रॉसर जाने लगता है और बंदा ईजिली टेक डाउन हो जाता है। अगर आपको अपना क्रॉसर प्लेसमेंट गाइस इंप्रूव करना है तो गाइस आपको थोड़ा सा एम असिस्ट ऑफ करके थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और अपना सारा फोकस गाइस आपको क्रॉसर पे डालना पड़ेगा। जब तक गाइस आप फोकस नहीं डालोगे क्रॉसर पे कि मेरे को यहाँ पर ध्यान रखना है, मेरे को हेड ही कनेक्ट होना है, भले आप मर रहे हो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तभी ये चीज़ इंप्रूव होगी मेरे भाई, ठीक है। तो आपको अपने फोकस रखना है क्रॉसर पे कि आपको क्रॉसर हेड पे करना है। अब यार टिप नंबर फोर में आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा। बहुत सारे लोग HIPFIRE करते क्या है, आज के टाइम पे क्राउच बहुत ज़्यादा गाइस यार फास्टली हो रहा है। तो गाइस यार आपको ऐसे क्राउच नहीं करना है एक जगह स्टेबल होके, क्योंकि मान लो आप क्लोज रेंज में बहुत जल्दी जल्दी क्राउच कर रहे हैं तो गाइस यार अगर सामने वाला बंदा है आपको HIPFIRE दे रहा है तो उसके सारे के सारे एम गाइस आप जब आप क्राउच करोगे तो हेड पे कनेक्ट हो जाएंगे। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ क्लोज रेंज में आपको मूवमेंट के साथ क्राउच करना है। लाइक यहाँ पर आप ये देख सकते हो कि आपको ऐसी मूवमेंट रखनी है, then आपको क्राउच करना है, ठीक है। अगर गाइस आप बिल्कुल एक ही जगह स्टेबल होकर क्राउच कर रहे हो तो गाइस यार ऑटोमेटिकली गाइस यार एनिमी के जितने भी गाइस यार फायर करेगा वो आपके हेड पे कनेक्ट होंगे। तो आपको ये गलती कभी भी नहीं करनी है, आपको मूवमेंट के साथ क्राउच करना है एंड गाइस इजीली बंदे को टेक डाउन कर देना है गाइस। ये सारी चीज़ें गाइस आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी, तभी जाके आपको चीज़ इंप्रूव कर पाओगे, ठीक है। अब गाइस टिप नंबर फाइव में आप देख सकते हो एस डी आर प्लस अल्ट्रा में मैं खेल रहा हूँ यहाँ पर। सो मैंने सोचा आप, आप लोग को यार थोड़ा अच्छा वाला गे, गेम प्ले दिखाता हूँ अल्ट्रा एस डी आर वाला, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको एंजॉय करो। And guys sir most important tip ये है कि गाइस सर आपको फ्री फायर जितना हो सके गाइस सर हमेशा करना है, कभी भी अपने एनिमी के ऊपर पुश मत करो। अगर सामने वाला एनिमी टीपी भी ले रहा है तो कभी भी ये गलती मत करना कि आपको पुश करना, थोड़ा वेट करो। फ्री फायर जितना आप देख सकते हो गाइस फ्री फायर दो, फ्री फायर से बंदा पैनिक हो जाता है एंड गाइस वो थोड़ी बहुत गलती करता है जरूर है। तो गाइस आपको ये ध्यान में रखना है, कभी भी अपने एनिमी के ऊपर आपको पुश नहीं करना है CLOSE COMBAT में, थोड़ा सा होल्ड करके गाइस सर प्री फायर दो एंड गाइस अपना हिप फायर गाइस हेड पे कनेक्ट करने का ट्राई करो। हेड पे कनेक्ट गाइस सभी होगा जब आप इस चीज की प्रैक्टिस करोगे और फोकस करोगे अपने क्रॉसर पे। अगर ऐसा फोकस नहीं करोगे, ध्यान में नहीं रखोगे, दिमाग में आपको ये रख के चलना पड़ेगा भाई कि मेरे को यार क्रॉसर को हेड पे ही रखना पड़ेगा। आप चाहते हो गाइस सर अगर आपके पास रूम कार्ड सबको मिलता है, सब लोग रॉयल पास खरीदते हैं, तो यार सबके पास रूम कार्ड होता है, तो मैं आपको ये बोलूंगा गाइस वन we one Khelo guys sir room में, आपको एम टू फोर नहीं खेलना है, एम टू फोर गाइस सर फालतू है, कुछ फायदा नहीं है गाइस, टाइम पास है। लेकिन गाइस अगर आप ए आर के साथ प्रैक्टिस करते हो, टी डी एम में वन we one करते हो और गाइस वन we one में आपको ये देखना है कि आपका हेड पे कनेक्ट हो रहा है कि क्रॉसर नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है तो प्रैक्टिस करो, ट्राई करो कि अपने क्रॉसर प्लेसमेंट गाइस आपको हेड के हल्का सा ऊपर रखना है, एक इंच ऊपर, जिससे कि गाइस सर एम असिस्ट की हेल्प से गाइस आप इजीली गाइस सर बंदे को नॉक कर पाओ और हेड कनेक्ट कर पाओ। एंड गाइस सर उसके साथ बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं कि गाइस सर आप इजी किल दे देते हैं बंदों को। लाइक यार मान लो गाइस सर सामने से बंदा है एंड ऊपर से आप जंप मार रहे हो तो easily guys sir aim assist की वजह से आप सारे के सारे एम कनेक्ट कर लोगे। तो गाइस कभी भी जंप मत मारो एनिमी के ऊपर, क्योंकि उस पर ज्यादा एडवांटेज रहता है। प्लस यार क्लोज रेंज में बहुत ज्यादा क्राउच क्राउच नहीं करो, ठीक है, मूवमेंट के साथ क्राउच करो, नहीं तो गाइस हेड पे कनेक्ट होंगे तो गाइस आप इजीली मर जाओगे, ठीक है। और गाइस सर दो तीन बंदों के सामने प्रोन मत होना भाई, नहीं तो गाइस सर दो तीन बंदे आपको ले लेंगे, ठीक है। तो आपको ये गलतियां नहीं करनी है गाइस, बहुत बड़ी बड़ी मिस्टेक्स हैं गाइस जो कि आप CLOSE COMBAT में करते हो। अपने सामने वाले एनिमी को आपको ये फोकस रखना है गाइस कि मैं अपने सामने वाले एनिमी को हल्का सा भी डैमेज नहीं दूंगा अपना, ठीक है, कि वो अपने मतलब उसकी एमओ पड़ ही ना पाए। आपको कवर टू कवर फाइट लेनी है, पीक करके फाइट लेनी है, या फिर आपको पड़ी आप हिप फायर देना है। और गाइस यार थोड़ा चाहो तो आप गाइस क्या बोल सकते हो उसको, जो भी बोल सकते हो, मैं बहुत चीज़ें बोल चुका हूँ गाइस, आप इन चीज़ों का ध्यान रखो। एंड I hope so आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, लगी तो लाइक कर देना, कमेंट मार देना गाइस। I hope so थोड़ी बहुत अच्छी वीडियो लगी होगी, मैंने बहुत सारा ट्राई करा है एंड शिवानी ने भी मेरी बहुत सारी हेल्प करी, उसके लिए भी thank you. And guys यार चलो फटफट से इस वीडियो को लाइक कर दो, फाइव के लाइक्स का टारगेट है तो करवा दोगे, I know guys यार तुम लोग करवा दो यार फटफट से, बहुत सारी वीडियोस में लाइक नहीं जा रहे हैं पर तुम लोग करवा दो। अगर तुमने मेरे को इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं करा तो भाई फटफट से कर दो। और ऐसी वीडियोस के लिए आप नीचे सजेशन दे सकते हो कि मैं किस टॉपिक पे नेक्स्ट वीडियो बनाऊं, तो यार जाओ कमेंट सेक्शन में कमेंट मारो एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। और अगर तुमने मेरे गेम प्ले वाले चैनल को Subscribe नहीं करा तो जाओ ना यार, क्या कर रहे हो भाई, जल्दी जाओ, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and grind करते रहो।